Sheetala ये बात बता सकता था तू?
<laughs>
अच्छा मुझे एक बात बता। Hey everyone, it's Prince here, welcome back again. आज हम लोग देखेंगे interview experience of Expedia Group. Recent मेरा एक फ्रेंड कृष्णा, जो कि मेरा कॉलेज में काफ़ी अच्छा दोस्त है, और वो रिसेंट में भी Expedia Group ज्वाइन कर रहा है एंड uh, उसने काफ़ी सारी बातें मुझे बताई जो कि मुझे लगा कि आपसे शेयर करनी चाहिए। तो वन बाय वन हम लोग क्वेश्चन डिस्कस करेंगे कृष्णा के साथ। And first of all very congratulations to Krishna कि अपने तुमने Expedia Group ज्वाइन किया, तो आप बोलना यहाँ पे उचित नहीं है ऑन कैमरा तो स्पेशली। तो <laughs> या Krishna, welcome back in our channel. तुम I think uh, बहुत सारी हमने कंटेंट डिज़ाइन किया आपस में साथ में। तो सबसे पहले तुम बताओ कि मतलब कैसा रहा जर्नी अभी तक Expedia Group पहुंचने तक?
You Prince. आ, अभी तक तो जर्नी यार सिंपल ही थी, कॉमन, जैसे कि हमने कॉलेज से जस्ट निकलने के बाद कैंपस प्लेसमेंट जिसको जहाँ जैसा भी मिला हमने लिया।
हम्म हम्म सही सही।
एंड then आफ्टर that ये एक जर्नी स्टार्ट हुई कि यार अब टीयर वन कंपनीज में ट्राई करना है।
हम्म
तो ज, मतलब बाय the time हम हमने ऑन कैंपस प्लेसमेंट ज्वाइन किया, उसके बाद अ, जो भी टाइम मिला उसमें कोशिश यही रही कि टीयर वन कंपनी जैसे फांग, अब तो मांग हो गया, अ, इसमें <laughs> इसमें इसमें जाने की मांग थी हमारी भी।
हम्म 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 <laughs>
अ, तो जर्नी वहीं से स्टार्ट हुई और अ, अभी कुछ दिन पहले ही मेरा Expedia Group से ऑफर लेटर आया है as a machine learning engineer.
सही। <laughs> बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही फोड़ा यार तूने तो इस बार।
<laughs>
तो <laughs> जैसे कि हाँ, जो कि सबसे कॉमन सवाल, ठीक है, जब अपन अभी तो देखा जाए तो हम लोग अभी रिसेंट फ्रेशर ही है, राइट? ट्वेंटी ट्वेंटी वन पर हम साथ में ग्रेजुएट हुए, छः महीना तुमने यू एच जी में काम किया, मैंने स्किल माइन में काम किया।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो तुम्हें क्या लगता है जैसे कि जनरली जो लोग होते हैं थर्ड ईयर फोर्थ ईयर निकलने के बाद हम लोग Expedia Group में जा सकते हैं, मतलब is it possible for us also कि?
आ, यार देखो, मुझे जहां तक लगता है कि कोई कहीं भी जा सकता है। मेरा तो माइंडसेट, लाइक हमने तो हमेशा यही डिस्कस किया है कि यार माइंडसेट अच्छा बना के चलो।
हम्म
तो रही बात, मतलब जैसे कि मैंने देखा, जैसे हमारा, तेरा और मेरा भी माइंडसेट यही था कि यार जैसे Facebook हो गया, एप्पल हो गया, एक्सपीडिया हो गया और बड़ी बड़ी कंपनीज जो कि पंद्रह बीस से ऊपर पैकेज देती हैं, वो हमें लगता था कि बहुत बड़ी चीज़ है।
हम्म हम्म सही सही
बट वो हमने माइंड में एक्चुअली एक वो फ्रेमवर्क बना रखा था कि हम may be kind of deserve नहीं करते, अभी हम शुरुआत करेंगे पाँच सात से, फिर दस पे, फिर पंद्रह बीस, ऐसे हम लोग का फ्रेमवर्क सेट था दिमाग में। तो वो फ्रेमवर्क तुम जितना जल्दी ब्रेक कर दो, जितना जल्दी एक्सेप्ट कर लो कि हाँ यार Facebook और एप्पल भी बंदे ही हायर कर रही हैं जो कि तुम्हारे जैसे हैं, उनके पास भी वही इंटेलिजेंस, वही आ, वही बुद्धि है जो कि तुम्हारे पास है।
सही सही सही। हम्म हम्म हम्म
It will be little easier for you to approach, uh, it will be little easier for you to be confident in the interview process.
hmm
So it's just about वो बैरियर, वो थ्रेशोल्ड ब्रेक करना होता है।
hmm. बस माइंडसेट का बात है कि अगर तुमने सोच लिया कि तुम जा सकते हो, तुम जा सकते हो, no matter how, no matter what.
बिल्कुल बिल्कुल, exactly. किसी भी टीयर थ्री कॉलेज से हो, टीयर टू से हो, तुमने कोडिंग चार साल की नहीं की, तुम पाँच छह महीने ढंग से मेहनत करोगे, हो जाएगा।
क्योंकि एग्री एग्री
मैं <laughs> तुम तो मेरी कोडिंग जानते हो कितनी अच्छी थी, और मैंने मतलब मेरे इंटरव्यू के शुरुआत से, मतलब मैंने Hello World से शुरू किया था जब मुझे पता चला कि मेरा इंटरव्यू होगा।
एग्री, बहुत सही थी।
तो बस वो माइंडसेट की ही बात है, एक बार तुम थ्रेशोल्ड ब्रेक कर गए तो कर जाओगे।
हम्म हम्म हम्म। तुमको क्या लगता है कि मतलब जो डी एस ए है, जैसे हम लोग जब डिस्कस करते हैं सारे लोग, ठीक है, इन ओवरऑल the market, जो स्टूडेंट मार्केट चल रहा है, कि डी एस ए को एक बहुत बड़ा टैबू मान लिया गया है, ठीक है, कि डी एस ए आता है, डी एस ए में तुमने ग्राफ, डी पी, ट्री सब कर रखा है तो तुम इन होगे, नहीं आता है तुम्हारा नहीं होगा।
हम्म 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 हम्म।
तुम इस चीज़ को कैसे वैलिडेट करोगे या क्रॉस वैलिडेट करोगे, whatever you think on it.
आ, मुझे लगता है कि ये टॉपिक थोड़ा सा मिसगाइडेड है। जैसे कि तुम तो एक्टिवली हो, <laughs> बहुत बहुत मिसगाइडेड है।
हम्म थोड़ा नहीं भाई, करंट मार्केट में बहुत मिसगाइडेड है ये। हाँ।
लोग डी एस ए को ले लेके मतलब बहुत सारे कोर्सेज बेच रहे हैं, बहुत सारे ट्यूटोरियल्स बेच रहे हैं।
हम्म
On somehow I think that is not good way to approach this, क्योंकि सपोजली प्रिंस, अगर तुम कल के किसी इंटरव्यू प्रोसेस में गए और तुमने किसी बच्चे से पूछा कि आ, ये है कोई मतलब सपोजली ट्री का डेटा स्ट्रक्चर है, उसने ट्री नहीं पढ़ा है, इसका मतलब ये नहीं कि वो डिस्क्वालीफाइड है।
हम्म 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 एग्री।
अगर तुमने उससे एक सिंपल प्रॉब्लम पूछा कि हाँ ये एक एरे है, इसमें से दो बिगेस्ट एलिमेंट फाइंड आउट करो, उसका अप्रोच कैसा है, वो बेसिक से कैसे उस चीज को उठाता है, वो उस चीज को ब्रेक डाउन कैसे करता है, वो उस प्रॉब्लम को सोचता कैसे है, that plays major role, बजाय कि तुम्हें कितने सारे डेटा स्ट्रक्चर आते हैं।
हम्म हम्म एग्री। हम्म हम्म या way of thinking matters a lot.
तो अगर इसको समराइज करें तो इन अ वे कि डी एस ए और एल्गोरिदम अच्छी चीज है जानो, बट वे ऑफ थिंकिंग और way of representation is more valuable in interview.
Agree agree, of course of course. अच्छा बेटा कृष्णा, एक बात बताओ तुम, तुम्हें क्या लगता है कॉलेज के बाद कोई भी किसी भी स्टूडेंट को, ठीक है, जेन्युइनली उसने थर्ड ईयर फोर्थ ईयर बस उसका नॉर्मल चल रहा है, देखो यार ऐसा नहीं है ना, हमारे कॉलेज में बहुत बंदे सिंसियर थे, ठीक है।
<laughs> हाँ हम्म
हाँ एक होता है कि अपन प्रो लेवल के कोडर बन जाए, एक होता है कि नॉर्मल अपन कर रहे हैं, अपन वहाँ तक नहीं पहुँच पाए जहाँ तक कॉलेज के चार पांच बच्चे पहुँच गए, ठीक है, लेकिन हम नॉर्मल कर रहे हैं, लेकिन दिमाग में क्या आने लगता है कि यार अब तो हो गया लाइफ एंड, हम वहाँ तक नहीं पहुँच पाए, फैंग नहीं जा पाए, अब एंड हो गया।
हाँ बिल्कुल था। हम्म हाँ हाँ बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
तुमने इस चीज़ को कैसे अपने दिमाग में काउंटर किया कि यार फैंग तो हुआ नहीं, अपन यू एच जी में गए, मैं स्किल माइन में गया, तेरी तो फिर भी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी थी, मैं तो सर्विस बेस्ड कंपनी में था।
हाँ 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 हाँ
तो ऐसे इस चीज़ को कैसे क्वान्टिफाई करके लोग निकलते हैं, क्योंकि एक बार जब नहीं होता है ना तो बहुत गंदा दिल टूटता है, वो दिल नहीं टूटना चाहिए, वो बताओ यार।
दिल टूटता है हाँ।
तो जैसे कि यार देखो, ऑलमोस्ट पचानवे परसेंट की स्टोरी सेम होती है कि हम कोशिश करते हैं कि हम बहुत बड़े कॉलेजेस में जाएंगे, but we end up in tier two tier three colleges, it's okay.
हम्म hmm hmm
और पहली बात तो ये जो तुमने एक पॉइंट बोला ना कि जो कॉलेज के चार पांच लड़कों को देख के, मैं ये कहता हूं कि तुमको इन बड़ी कंपनीज में जाने के लिए कोड सेप पे फाइव स्टार और कोड फोर्सेस पे ग्रैंड फादर जो भी होता हो, ग्रैंड लेवल ग्रैंड मास्टर नहीं होना है, लिटरली नहीं होना है।
हम्म हम्म हम्म
तुम्हें एक नॉर्मल लेवल की प्रॉब्लम सॉल्विंग और थिंकिंग आनी चाहिए, that's it.
हम्म, सही सही।
सो अगर तुमने अपने, देखो ये मिथ मेरे दिमाग में भी था, जैसे जो तुम्हारे तुमने बताया ना कि वो पांच लेवल के जो बंदे हैं वो आई C P C regional finalist हैं, वो आई सी पी सी में फोड़ रहे हैं, कोड फोर्सेस में वो रेड बंदे हैं।
हम्म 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 हम्म
Even if we want to, हम उनसे कंपीट नहीं कर सकते। मैंने तूने कितनी बार डिस्कस किया है कि भाई जो अपने कॉलेज के टॉप कोडर्स हैं, अगर हम दो तीन जन्म लेके भी कोडिंग करें तब भी हम उनके जितना कोडिंग नहीं कर पाएंगे।
हम्म हम्म। <laughs> सही सही।
तो बट this doesn't mean कि तुम जिस कंपनीज में वो प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी या जो टॉप लेवल की कंपनी हायर पैकेज देती है तुम उसमें नहीं जा सकते, because competitive coding एक स्पोर्ट है और सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग एक जॉब है।
हम्म hmm हम्म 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 हम्म।
स्पोर्ट में अगर तुम्हें एक्सेल करना है तो तुम्हें टॉप लेवल का एथलीट बनना पड़ेगा, लेकिन जॉब में तुम एक नॉर्मल लेवल का सिंसियरिटी ला के भी जॉब ले ले सकते हो।
सही सही। कोड करके भी। हम्म हम्म।
Exactly exactly.
सही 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 सही।
तो लेकिन जब तक ये मिथ क्लियर नहीं होगा दिमाग से, ये एक्सेप्टेंस नहीं आएगी कि हाँ यार अगर मैं रेड कोडर नहीं हूं तब भी मैं नॉर्मल डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम पढ़ के इंटरव्यू क्रैक कर सकता हूं, तब तक तुम पहली बात तो अप्लाई करना शुरू नहीं करोगे।
हम्म हम्म हम्म
हमारे साथ तो यही हुआ ना कि हमने थर्ड ईयर फोर्थ ईयर में अप्लाई नहीं किया।
हम्म।
क्यों यार, हमारा तो होगा ही नहीं, इतने अच्छे अच्छे बंदे पड़े हैं।
एक्स- सही सही सही, सेम सेम। हम्म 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 हम्म, सही।
और यही नाइन्टी परसेंट रीजन है कि हम रुक जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
तो पहले तो ये,
अरे वो बॉन्ड बन जाता है ना, हमने अपने दिमाग में पहले ही एक लेवल सेट कर लिया, यहाँ तक अगर हमने कोर्स ख़त्म किया तो हम जाएंगे, नहीं होगा तो नहीं जाएंगे।
हाँ नहीं जाएंगे।
अच्छा कृष्णा, चल अब तेरी प्रैक्टिस की बात करते हैं।
हाँ हाँ।
तुझे लीट कोड या जी एफ जी ने कैसे हेल्प किया, मतलब तुझे क्या लगता है कि तुझे कैसे हेल्प किया उस चीज़ ने?
आ, जैसे कि लीट कोड और जी एफ जी की बात हो गई, तो इसमें से बेसिकली तो तुम्हें दो अप्रोच रखनी चाहिए कि पहला तो तुम पूरा स्किम थ्रू कर जाओ कि मतलब जैसे जो बेसिक है एरे, लिंक लिस्ट, ये सब कॉन्सेप्ट हैं, तुम एक बार अंडरस्टैंड कर जाओ।
हम्म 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 हम्म
उसके बाद जिस कंपनी के लिए तुम अप्लाई करने जा रहे हो उनके प्रीवियस ईयर का टेम्परामेंट चेक करो कि वो किस लेवल के क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, क्या वो डी पी की तरफ क्या वो डी पी की तरफ ज़्यादा झुके हुए हैं, क्या वो क्वेश्चन के लेंथ पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं या शॉर्ट और ट्रिकी क्वेश्चंस पूछ रहे हैं।
हम्म हम्म, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। हम्म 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 हम्म
तो मैं ऐसे तो नहीं कह सकता कि मतलब मैंने लीट कोड बहुत सॉल्व किया या जी एफ जी पे बहुत प्रैक्टिस की, बट ये अप्रोच है कि जैसे तुम कर सकते हो।
हम्म
जैसे मैं लिंक लिस्ट लिंक लिस्ट पढ़ रहा था, Hello World, तुम्हारे ही चैनल पे बहुत सारी वीडियोस हैं कि how to find middle of the link list. तो ऐसा नहीं था कि मैंने हर एक कोड को देखा, मैंने तुम्हारी वीडियोस देखी, उनके अप्रोच को समझा, और जैसे ट्री के प्लेलिस्ट हैं, जैसे ग्राफ का प्लेलिस्ट है, तो इंटरव्यू के टाइम में मेरे पास टाइम नहीं था कि मैं सब कोड करके देख सकूं, तो प्लेलिस्ट का ये, हाँ, तो मैंने फटाफट सारे वीडियोस देख लिए, उसके कॉन्सेप्ट पढ़ लिए।
हम्म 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 हम्म। सही सही सही, तो तुमने फटाफट सारा वीडियो देख लिया।
तो इस तरह से प्लेलिस्ट को स्किम करो, इसके थ्रू जाओ और ये अप्रोच रखो कि तुम्हें सब कुछ डीप में नहीं पढ़ना है, बट तुम्हें एक अंडरस्टैंडिंग बनानी है हर चीज की ओवरऑल।
हम्म, सही सही। हम्म।
तो
कुल मिला के सबसे इम्पॉर्टेंट ये होता है कि तुम जब भी किसी इंटरव्यू के लिए जा रहे हो, जब भी किसी कंपनी का तुम्हारा सिलेक्शन होता है, तो जी एफ जी के आर्काइव पढ़ो, लीट कोड के आर्काइव पढ़ो, तुम वहाँ पे गो थ्रू कर जाओ एक बार कि पास्ट ईयर में किस तरह के क्वेश्चन था, ज़्यादा फोकस इनका किस चीज़ पे था।
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म बिल्कुल।
जैसे कि अगर मैं कृष्णा के में बात करूँ तो बहुत तरह का उनको जब उसने आर्काइव पढ़ना स्टार्ट किया तो उसे बहुत ज़्यादा आइडिया लग गया कि आ, किस तरह का सवाल पूछ रहे हैं।
हम्म।
तो ये बहुत बड़ा की पॉइंट है।
हाँ बिल्कुल।
और अगर आपको उस समय आपने आपको पता है कि आपने कोड कर लिया, ठीक है, बट आपको टाइम नहीं मिल रहा है, तो फटाफट किसी का कोई अच्छे चैनल का वीडियो देख लो, आ, नहीं प्लेलिस्ट, हाँ, तो नहीं तो आप फटाफट आ, कोई भी वीडियो देख लो एंड उसको आप फिर ख़त्म कर सकते हो, एक ओवरऑल आइडिया दिमाग में रख के कि उसको कैसे अप्रोच करते हैं।
हाँ, प्लेलिस्ट दो तीन। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा कृष्णा, अब तो कंजूसी छोड़ दो भाई, मतलब अब तो तुम्हारे पास तीस पैंतीस लाख रुपए आ रहे हैं, अब क्या करोगे इतने पैसे?
हम्म।
अब तो मुझे सिंगापुर का ट्रिप स्पॉन्सर कर दो।
<laughs> सिंगापुर का ट्रिप तीस पैंतीस लाख, यार खैर ये तो बातें हैं, मतलब अ, इतना मिलता नहीं है, कहने की बात है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
बट सिंगापुर का
अब तो तुम बोलोगे ही। <laughs> अब तो तुम बोलोगे ही, अब अकाउंट तो जीरो दिखेगा, क्यों <laughs> पैंतीस कहाँ दिखेगा।
<laughs> बट हाँ, ट्रिप तो यार जरूर करनी है, लॉकडाउन में तो एकदम बोर हो गए हैं, तो एक ट्रिप तो बनती है।
अच्छा एक बात बताओ, एक सिंगल एडवाइस जो तुझे लगता है कि यार लाइफ में कुछ करो या मत करो, लेकिन ये ज़रूर करो, ऐसा।
हाँ हाँ। हम्म। आ,
I know तेरे पास बहुत एडवाइस है, बट एक बता दो।
वैसे तो ये टॉपिक बहुत ब्रॉड है, बट एक सिंगल चीज मैं ये कहना चाहूंगा कि तुम लाइफ में जो भी काम कर रहे हो उसके साथ एक एंड गोल मत अटैच करो। ये मत करो कि मैं कोडिंग कर रहा हूं तो अमेजन में जाने के लिए, कोडिंग कर रहा हूं तो गूगल में जाने के लिए।
हम्म। सही सही
कोडिंग कर रहे हो क्योंकि कोडिंग में मजा आ रहा है, अगर नहीं आ रहा है तो छोड़ दो, मत करो। और अगर तुम ये कंपैरिजन और ये अटैचमेंट थोड़ा सा हटा दोगे तो तुम लाइफ में वो काम कर सकते हो तो तुमने कभी सोचा भी नहीं था, क्योंकि अटैचमेंट और कंपैरिजन से ना काम आगे बढ़ता नहीं, बट वहीं फंस के रह जाता है।
सही। हम्म।
तुमने और हमने दोनों ने फेस किया है कि एक बार तुम
अरे क्योंकि वो लिमिट लग जाता है।
लिमिट लग जाता है। तो ये कंपैरिजन हटा दो और एक एंड गोल अटैच करना हटा दो, तो बहुत आगे जाओगे।
हम्म, कि तुम यहीं तक जा सकते हो। हम्म हम्म हम्म।
मतलब मुझे इससे बहुत फायदा हुआ है, सो I would रिकमेंड कि ये करो।
सही सही। चल शीतला, एक रैपिड फायर राउंड खेलते हैं, ठीक है।
हम्म। खेल।
ये रैपिड फायर राउंड मतलब बहुत सिंपल सा है।
हाँ हाँ।
मैं या फिर तुझे एक लाइन बोलूँगा, उस पर तुझे आंसर देना, या फिर मैं वर्सेस बोलूँगा कि ये फ्री है, तुझे कुछ चूज़ करना है, ठीक है।
ठीक है।
चल, एक्सपेक्टेड सैलरी क्या एक्सपेक्ट करता है तू?
एक करोड़। <laughs>
<laughs> ठीक है। Best coding language?
C plus plus नहीं है, पाइथन।
अच्छा ठीक है। uh, uh, फिर बेस्ट टेक्नोलॉजी या फिर कह ले future technology.
Machine learning.
हम्म जा रहा है मशीन लर्निंग, मशीनी लर्निंग बोलेगा तू। <laughs> वर्क फ्रॉम होम या work from office?
Work from office.
वो भी <laughs> जा रहा है तो वर्क फ्रॉम ऑफिस ही बोलेगा बेटा तो सही है। Best YouTube channel?
Hello world by Prince.
<laughs> ठीक है। ड्रीम लोकेशन कि जहाँ पे तुझे मन करता है वहाँ जाकर काम करूँ ऐसा।
Canada.
Money या फेम?
मनी.
रशियन या इंडियन? <laughs> तो yeah that's all guys. I think video में कुछ सीखने को मिला होगा। एंड uh, कृष्णा एक बात यही कहेंगे यार, इतनी बड़ी कंपनी में जा रहे हो, सुदामा को भूल मत जाना, कुछ दो चार लाख की तरह टपका देना।
बिल्कुल। सब सबको रेफरल मिलेगा।
<laughs> एंड uh, अगर आपको कृष्णा से कनेक्ट कनेक्ट करना है तो आप लिंक्डइन पर से कनेक्ट कर सकते हो, उसका आईडी नीचे दिया हुआ है, आप वहाँ से कनेक्ट कर सकते हो उसके साथ। एंड अगर आपको कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताओ क्या अच्छा लगा, क्या सीखने को मिला। एंड uh, आपको अगर और कोई स्पेशल डाउट आप कृष्णा से भी कनेक्ट कर सकते हो, मुझसे भी कनेक्ट कर सकते हो। कुछ अगर अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ। एंड uh, भाई साहब तुम भी बोल दो थोड़ा कुछ।
बस यार यही था, चैनल फॉलो करो, इसमें मैंने काफ़ी कुछ सीखा है, तुम्हें भी सीखने को मिलेगा। It's good. And मुझसे कनेक्ट करना हो तो लिंक्डइन पे नीचे दिया हुआ है। And thank you so much Prince, मज़ा आया इंटरव्यू करके।
हम्म सही, मुझे ही मज, मुझे ही मज़ा आया।
<laughs> अच्छा लगा। <laughs> uh,
एंड अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, इस तरह से और भी अपडेट आते रहेंगे चैनल पे।
हाँ ये कर देना।
एंड uh, तो सी you soon guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
Thank you guys, see you.
स्टार्ट करते हैं, ठीक है।
ठीक है ठीक है।
शीतला ये बात बता सकता था तू?
<laughs>
अच्छा मुझे एक बात बता, मैं तेरा पैकेज रिवील कर सकता हूँ
Rough rough idea rough idea दे, पूरा नहीं कर सकते, चालीस के रेंज में इस।
प्रमोशनल बेसिस पे कि तेरी हैसिंग और तेरी ट्री की प्लेलिस्ट ने काफ़ी हेल्प किया?
हम्म अच्छा ठीक है, फायर राउंड होगा, इसमें तुझे फटाफट बताना है। Most desired.
It might leave scars, could tear you apart if you let it be smart, yeah.